नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे UPSSSC के कुछ अपडेट की। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। दोस्तों ये जो न्यूज़ मिल रही है ये है chief minister office of Uttar Pradesh, और यहाँ पर बात हुई है कि जो सरकारी आवास होता है उस पर एक बैठक हुई है और यहाँ पर UPSSSC में नवीन आवेदन प्रक्रिया एवं टू टायर सिस्टम यानी कि द्विस्तरीय परीक्षण प्रणाली को लागू किए जाने के संबंध में बैठक की एवं आवश्यक दिशा निर्देश दिए। दोस्तों आप लोगों को पता है कि काफ़ी समय से जो पीईटी है वो चर्चाओं में बना हुआ है, मगर दोस्तों अभी तक UPSSSC ने अपनी वेबसाइट पर इसके बारे में कोई भी ऑफिशियल अपडेट जारी नहीं किया है कि इसकी परीक्षा प्रणाली किस प्रकार की होगी या क्या-क्या सब्जेक्ट इसमें पूछे जाएंगे। मगर फिलहाल इसके बारे में जो जानकारी मिली है वो ये है कि इसमें कोई भी भर्ती आए पहले आपको इसे क्वालिफाई करना होगा। यानी कि जिस तरीके से आप देखते हैं जैसे कि टीचर भर्ती है, पहले टीईटी क्वालिफाई करना होता है, उसके बाद जो आपका एग्ज़ाम आया, भर्तियां आई, उसे क्वालिफाई करना पड़ता है। उसी तरीके से पीईटी को बनाने की तैयारी है। अब देखते हैं कि जो UPSSSC की जो भर्तियां आनी हैं, जो इस इतने लंबे समय से लंबित हैं, खासकर LEKHPAL भर्ती या फिर इसके अलावा जूनियर असिस्टेंट की है, लोअर की है, जो भी पुरानी भर्तियां हैं उन पे पीईटी लागू होगा या नहीं। इस हिसाब से तो लग रहा है दोस्तों कि पीईटी के लिए भी जो है आप लोगों को तैयारी करनी चाहिए। अब पीईटी में क्या अलग होने वाला है दोस्तों, बाकी सब्जेक्ट तो लगभग लगभग सेम है, बस इसके अंदर जो है मैथमेटिक्स इंट्रोड्यूस हो सकती है। तो मैथ के लिए आपको तैयार रहना है, क्योंकि ऐसे अभ्यर्थी भी हैं जो कि जैसे कि जूनियर असिस्टेंट की परीक्षा है जिसके अंदर मैथमेटिक्स नहीं आती, स्टेनो में नहीं आती, बहुत सारी ऐसी परीक्षाएं हैं UPSSSC की। तो अब आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में, क्या आपको पीईटी से आप लोग खुश हैं कि मतलब पीईटी इंट्रोड्यूस होना चाहिए? क्योंकि दोस्तों जो पीईटी है उससे क्या होगा कि जो मुख्य परीक्षा के लिए बुलाए जाएंगे उसमें एक कट ऑफ लगा दिया जाएगा कि भाई हमें मान लीजिए पाँच हज़ार भर्ती हैं तो इसके दस गुना बुलाने हैं तो पचास हज़ार अभ्यर्थी को ही बुलाया जाएगा जो कि पीईटी क्वालिफाई होंगे। कहना तो यह है कि भाई इससे परीक्षा प्रणाली में तेज़ी आएगी, मगर मेन चीज़ है दोस्तों सिलेबस की। यदि सिलेबस चेंज हो गया पीईटी का तो फिर जो है काफ़ी अभ्यर्थियों को थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, मगर उस हिसाब से फिर आपको एडजस्ट होना पड़ेगा। अब रही बात दोस्तों जो पुरानी भर्ती हैं उनके तो रिजल्ट आने ही आने हैं, मगर दोस्तों जो हमारी चकबंदी LEKHPAL की भर्ती है उसमें पीईटी लागू नहीं होगा, क्योंकि वो पुरानी भर्ती है, उसका एडवर्टाइजमेंट आ चुका था, उसे बस संशोधित करके दोबारा जारी करना है। तो ऐसे अभ्यर्थी जो पीईटी से थोड़ा बहुत घबरा रहे हैं तो आप चकबंदी LEKHPAL की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कीजिएगा ताकि आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाए। और जो आपके पेंडिंग इस समय पर एग्ज़ाम चल रहे हैं, जैसे जूनियर असिस्टेंट है, लोअर पीसीएस है, जैसे लोअर वाले के लिए आपको मुख्य परीक्षा की तैयारी में लग जाना चाहिए और जो जूनियर असिस्टेंट है दोस्तों उसकी टाइपिंग में लग जाना चाहिए, जिन लोगों के अच्छे नंबर बन रहे हैं। और आज मैंने उसके कट ऑफ पर एक एक एक्सपेक्टेड वीडियो भी बनाई थी, एक्सपेक्टेड कट ऑफ के ऊपर आप लोगों ने देखी भी होगी। यदि आप अपने आप को सेफ स्कोर मान रहे हैं तो आप टाइपिंग में लग जाइए ताकि आप इस जंजाल से बाहर निकल जाएं। जो ये तैयारी करने और फिर पेपर देना ये सब है, तो आप जब एक बार नौकरी पा लेंगे फिर अपने लिए जो भी आपको बड़ी के लिए तैयारी करनी है, चाहे वो पीसीएस की नौकरी हो या आर ओ आर ओ की हो, उसकी फिर करते रहना। ठीक है दोस्तों, तो जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरीके के अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।